Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको 12 से 15 साल की गर्ल्स के लिए स्ट्रैप टॉप बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये सिर्फ एक मीटर क्रेप का फैब्रिक लिया हुआ है। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो भी इसकी बंद वाली साइड है और नीचे से दोनों साइड इसकी खुली हुई है। इस तरह से देखिए मैंने इसे फोर लेयर में बिछाया हुआ है। और देखिए इसकी जो लंबाई है वो मैंने 22 इंच की रखी है। 21 इंच की लंबाई हमारी रेडी होगी। आप अपनी पसंद से लंबाई कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो देखिए इसे हम थोड़ा सा सर्कल में बनाने वाले हैं, यानी कि ए लाइन शेप में। तो इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने 15 इंच की रखी है। आपको ज़्यादा घेर चाहिए तो आप अम्ब्रेला शेप में भी इसकी कटिंग कर सकते हैं। अभी देखिए ऊपर से शोल्डर के लिए हमें 5 इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम स्ट्रैप टॉप बनाने वाले हैं तो शोल्डर की चौड़ाई हमें ज़्यादा नहीं लेनी है, 5 इंच की ही लेनी है। और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें 5 इंच पर ही निशान लगाना है। 5 इंच पर निशान लगाते हुए इस तरह से लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी बेटी की चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें सिर्फ एक या फिर डेढ़ इंच ही एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने 9 इंच पर निशान लगाया है, मैंने सिर्फ एक इंच ही एक्स्ट्रा रखा है। अभी देखिए इस निशान को हमें नीचे तक इस तरह से तिरछी लाइन में ड्रॉ कर लेना है, क्योंकि ये थोड़ा सा हमारा घेर रहेगा तो ऐसे ही हमें कोई भी मेज़रमेंट नहीं लेना है नीचे से। अभी नीचे से ऊपर की तरफ हमें 3 या फिर 4 इंच पर निशान लगाना है और इसमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। देखिए इस तरह से हम राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे। मैंने 4 इंच पर निशान लगाया है। अभी देखिए गले की लंबाई हमें 4 इंच की लेनी है और गले की चौड़ाई के लिए हमें 3.5 इंच पर निशान लगाना है। तो आप बड़ी साइज़ का बना रहे हैं तो गले की चौड़ाई आपको 4 इंच की लेनी होती है। अभी देखिए जो हमने 3.5 इंच पर निशान लगाया है उसके नीचे भी हमें 3.5 इंच पर ही निशान लगाना है। ये हमारी स्ट्रैप की लंबाई रहेगी, ये इस बात का आपको ध्यान रखना है। और 3.5 इंच पर निशान लगाते हुए इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेनी है। और गले की लंबाई के लिए हमने 4 इंच पर निशान लगाया है तो उस निशान के साथ हमें ये वाली जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसे इस तरह से राउंड शेप देते हुए ड्रॉ कर लेना है। इसमें आप स्वीट हार्ट शेप भी ड्रॉ कर सकते हैं। अभी जहाँ पर हमारी आर्म होल वाली लाइन है वहाँ पर हमें इस तरह से 1 इंच पर निशान लगाना है और जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसे हमें इसके साथ मिला देना है। देखिए इस तरह से। अभी देखिए जो हमने 3.5 इंच पर लाइन ड्रॉ की है वो हमारी स्ट्रिप की लंबाई रहेगी, इस बात का आपको ध्यान रखना है। बाकी गले का और आर्म होल का इसी तरह से हम कटिंग कर देंगे। तो देखिए इस तरह से हमें कटिंग कर देनी है।
तो देखिए मैंने कटिंग कर ली है। ऊपर जो इसका कोना निकला है वहाँ पर हम स्ट्रेप अटैच करेंगे। तो स्ट्रेप की लंबाई हमें सात इंच की रखनी है, क्योंकि साढ़े तीन इंच की हमने लंबाई रखी थी तो उसका डबल सात इंच होता है। तो देखिए इस तरह से हमारी कटिंग हो चुकी है और ये दो पार्ट है आगे और पीछे के लिए। अभी देखिए जो इसका गला है वहाँ पर हम तिरछी पट्टी अटैच करेंगे। तो सीधी साइड से ही हमें तिरछी पट्टी को रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है और पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर मोड़ देना है। तो इसी तरह से दूसरे वाले गले के ऊपर यानी कि दूसरे वाले पार्ट के ऊपर भी हम तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे। तो सिर्फ हमें गले के ऊपर ही पट्टी अटैच करनी है, आर्म होल के ऊपर नहीं करनी है। तो देखिए मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है फ्रंट पार्ट में भी और बैक पार्ट में भी। अभी हम आर्म होल पर पट्टी लगाने वाले हैं, तो उसके लिए हमें देखिए इस तरह से लंबी सी तिरछी पट्टी कट कर लेनी है। अगर आपके पास लंबी पट्टी नहीं होती तो आप दो पट्टियों को भी ज्वाइंट कर सकते हैं। उसके बाद ये जो हमारा एक साइड का आर्म होल है वहाँ पर पट्टी को इस तरह से रखना है सीधी साइड से ही और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और देखिए हमने स्ट्रिप की लंबाई जो है वो साढ़े तीन इंच की रखी थी, तो उसका डबल होता है सात इंच। तो इस तरह से हमें सात इंच छोड़ते हुए दूसरी साइड पर पट्टी लगानी है। तो देखिए जहाँ तक हम पट्टी लगाएंगे वहीं से हमें इस तरह से सात इंच पर एक निशान लगा देना है। देखिए इस तरह से सात इंच पर हम निशान लगा देंगे। उसके बाद ये जो हमारा दूसरा वाला टॉप पार्ट है उसको हमें बिल्कुल इसके सामने रखना है। देखिए इस तरह से, और जो इसके एक साइड वाला आर्म होल है उसके ऊपर हम इस पट्टी को रखते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। तो आप पहले इस तरह से दोनों ही पार्ट को एक दूसरे के आमने सामने रख सकते हैं। उसके बाद हम आर्म होल पर इस तरह से सीधी साइड से ही पट्टी को लगाएंगे और बीच में हमें सात इंच का गैप छोड़ देना है। ये हमारे शोल्डर के ऊपर स्ट्रिप रहेगी सात इंच की। उसके बाद दूसरी साइड के आर्म होल के ऊपर हम इस पट्टी को लगाते हुए सिलाई लगा देंगे। तो इसी तरह से हमें दोनों साइड पर पट्टियों को लगा देना है। तो चलिए मैं आपको मशीन पर लगा कर बताती हूँ। तो एक साइड के आर्म होल पर हमें पट्टी को इस तरह से सीधी साइड से ही रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। देखिए इस तरह से। उसके बाद जहाँ पर हमारी सिलाई ख़त्म होगी वहाँ पर हमें एक निशान लगा देना है और यहाँ पर हमें सात इंच का गैप छोड़ना है, क्योंकि स्ट्रेप की लंबाई हमने साढ़े तीन इंच की रखी थी तो उसका डबल होता है सात इंच। तो इस तरह से हमें सात इंच बीच में छोड़ देना है स्ट्रेप के लिए। देखिए इस तरह से हम सिलाई को पक्का कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर से हमें सिलाई को निकाल लेना है और जो हमने सात इंच पर निशान लगाया है वहाँ पर हमें दूसरी साइड का टॉप पार्ट रखना है। तो ध्यान रहे दोनों के आर्म होल एक दूसरे के बिल्कुल सामने होने चाहिए। इस बात का आपको बराबर से ध्यान रखना है, नहीं तो टॉप पार्ट हमारा इधर का उधर ना हो जाए। और इस तरह से दूसरी साइड के आर्म होल के ऊपर भी जो हमने निशान लगाया है वहीं से हम सिलाई को स्टार्ट करेंगे।
और इसके आर्म होल के ऊपर भी हमें इस तरह से स्टिच लगा देनी है और एक्स्ट्रा पट्टी को हमें कट कर लेना है। उसके बाद जो इसका आर्म होल वाला पार्ट है वहाँ पर हमें छोटे छोटे से कट लगाने हैं दोनों ही साइड से। उसके बाद देखिए इस पट्टी को हम इस तरह से उल्टी साइड पर पलट देंगे और ये जो हमारी किनारे वाली सिलाई है उसे हमें इस पट्टी के नीचे दबाना है और पट्टी को हमें इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है। जैसे कि हम पाइपिंग बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से आधी पट्टी हमें बाहर की साइड रखनी है और आधी पट्टी को हमें अंदर की साइड पर इस तरह से फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर में सिलाई लगा देनी है। जैसे आप कुर्ती में नेक पर पाइपिंग बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें इसमें भी पाइपिंग बनाते हुए इस पट्टी को लगाना है। तो बहुत ही फिनिशिंग से हमारी पट्टी लग जाएगी। देखिए इस तरह से। और ये जो बीच में हमने सात इंच की पट्टी खुली छोड़ी थी इसे हमें दोनों ही साइड से फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से हम इसे दोनों ही साइड से फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर भी बिल्कुल किनारे पर हम सिलाई लगाते जाएंगे। तो इस तरह से ये वाली बीच वाली पट्टी भी हमारी बहुत ही फिनिशिंग से लग जाएगी। देखिए आप देख सकते हैं पट्टी को हमने इस तरह से फिनिशिंग से अटैच कर लिया है। तो एक साइड की पट्टी हमारी लग चुकी है। अब इसी तरह से हम दूसरी साइड पर भी पट्टी को लगा लेंगे। तो पहले एक साइड के आर्म होल के ऊपर पट्टी लगाएंगे, उसके बाद बीच में सात इंच का गैप छोड़ेंगे और दूसरे साइड के आर्म होल के ऊपर भी पट्टी को अटैच कर लेंगे। और पट्टी में छोटे से कट लगाने के बाद हमें पट्टी को उल्टी साइड पर पलटना है और आधी पट्टी को बाहर की साइड निकालना है और आधी पट्टी हमें अंदर की साइड दबानी है। तो देखिए इस तरह से दोनों ही साइड पर मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा। तो देखिए हमारे दोनों ही साइड की पट्टी लग चुकी है
और ये दोनों ही टॉप पार्ट सेंटर से जॉइंट हो चुके हैं। अभी इसे हमें उल्टा कर लेना है और जितना भी हमने ऊपर से सिलाई मार्जिन छोड़ा था, तो मैंने सिर्फ एक इंच का ही सिलाई मार्जिन छोड़ा था, तो एक इंच का गैप रखते हुए हमें इसमें फिटिंग की सिलाई लगा देनी है दोनों ही साइड से। नीचे हमें सिर्फ आधा इंच का ही गैप छोड़ते हुए सिलाई लगानी है। उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसमें अगर आप स्टिच करवाएंगे तो इसका फॉल बहुत ही अच्छे से आता है, या फिर आप इसकी बॉर्डर को इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए भी इसमें सिलाई लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की बॉर्डर को भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। और इसी के साथ ही हमारा स्टेप टॉप बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.